उसनों हिंदु धर्म में पूर्मा का विश्ष महत्व होता है यह दिन मालक्षमी को समर्पित होता है इस दिन मालक्षमी का पूजन करने से घर्मी सुक्सम्रथी आती है इस दिन पवित नदी में इस्दान करने के पश्चात दान करने से व्यक्ति को अपने बर्दमान और पि प्रजन के साथ ही उपाई के लिए बहुत खास सुबाणा जाता है इस दिन कि इंप जल्द ही सिद्ध हो जाते हैं इस दिन दूल कैने के लिए बास्तु दोस्ट और कश्टों से छुटकारा पाने लिए नबच के कुछ खास उपाई जरूर कहने चाहिए नमक का जोतिश और धर्म शास्तों में बिशिश में तो बताया गया है इस दिन नमक के उपाई बहुत ही खासमानी जाते हैं इस दिन नमक के आजसान से उपाए कर आप आर्थिक दंगी को दूर कर सकते हैं दोस्तों उपाई जानीर से पहले वीडियो को लाइक कर और आपने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी जरूर दबाएं और मालक्षमी की कृपा प्राप्त काईने के लिए कमेंट बॉक्स में जैमालक्षमी जरूर लिखें नमक का धार्मिक और तंतरजाश्त मे बिशिश महत बताया गया है नमक से किये गए उपाय और तोटके बहुत ही असरकारक होती है और जल्द अपना असर दिखाते हैं नमक नकारात्मक उचा को नश्ट कर सकारात्मक उचा को अपनी तरफ आकरशित करता है नमत का किया गया यह आसान सा उपाय रात और रात आप लेकिन आपके इंकम तो 1 रुपय की है लेकिन 100 रुपय खर्च होनेला है घर में हमेशा पैसे की कमी बनी तो आप शास्तों में बताया गया यह आसान सा उपाय अवश्य करें. इस उपाय को कहने के लिए आपको एक काच का बरद जाहिए. लेख सकते हैं काच की कटोरी काच का ग्लास लेसकते हैं ऎक जैम बगायरा की जो शीश्य होती है खाली शीशी आप कहांक को इसदमाद कर सकते हैं रपसांप लेखें का अब आप को इसमें कम से कम इक मुठी नमक बरना है अगर पहलत कर देली बाल शांबускो नमक को आप इस दिब में रखतें कांच के बरतन में नमक रखने के भाद आप आपको पांच साबद फूल वाली लॉंग लेनी हैं। धियां रखें दोस्तों कि लॉंग पांच लेंग गिंती की और उनräग फूलत होना चाहिए। लौंग लेने के बाद आप इस लौंग को इन 5 लौंगों को नमक के बरतन में रख दे ना है आपको लौंग को नमक के बरतन में इस तरहे रखना दोस्तों नमक से भी हम मालक्षमी को प्रसंद कर सकते हैं इसलिए दीपावली पर धनिया इत्यादी बस्तों के साथ ही नमक भी घर लाया जाता है और फिर उसे पानी में डाल कर पहुचा लगाया जाता है ऐसा करने से घर में मालक्षमी का आग्मन होता है और लौंग की सुग अस्वारातमक उजा बनि रहती है और के ब कर लेकिन लग ऊत्तर कौने में आपको साफ इस्थान पर ही रखना नहीं अपको एप व्यापार करने करने के बार भेड़े तो आप सक्राफ्र को अपने व्यापार इसल पर रखे नगें अखिने गर्फ पर इसथा था- दोनों ये बहुत ही आशान उपाय है और बहुत ही जादा असरण कारत है ऐस उपाई को करने से जल्द घी आपको इसका असर दीखने को सब्रगत होने लगी मालक्षमी के कृपा से घर में पैसा तो टिकेगा ही साथ ही सकारात्वक उच्या भी बढ़ेगी जिससे घर परिवार में खुशियां आएंगी इस उपाई को करते समय बस इतना ध्यान रखना है कि आपने कांच का जो भी वर्तन लिया है उसका आपको मुह नहीं बंद करना जैसे कांच की बोतली है जैम की खाली बोतली है तो उसमें आप नमकों लॉंग रख तो सकते हैं लेकिन धकन ना लगाएं दोस्तों नमक धन्समबंदी समस्या को दूर करने के साथ ही लड़ाई जगड़े को भी खत्म करता है अगर आपके पत्ती में आपसे ज्यादा लड़ाई जगड़े होते हैं घर मे कलेश रहता है या फिक घर में एक उदासी का मौहल रहता है तो इन समस्याओं को दूर करने के लिए आप एक काची कटोरी या एक ग्लास ले लें अब इसमें आप सेंधा नमक डालें सेंधा नमक वही जो ब्रत में खाया जाता है सेंधा नमक और साधा नमक दोनों ही अलग इसमाल किया जाता है इस वाले उपाय में आपको सेंधा नमक लेना है सेंधा नमक लेकर लगवर आप दो तीन चमश नमक ले लीजिए और इसे एक काच के बरतन में रख दीजिए और इस काच के बरतन को आप अपने बैड रूम या ड्राइंग रूम में रख दीजिए आप किसी भी खुली अलमारी में इसको रख सकते हैं अब जैसे पती पत्नी में लड़ाई जगड़े होते हैं पती पत्नी के संबंद अच्छे नहीं है तो आपको यह अपने बेड्रूम में रखना है अगर घर में लड़ाई जगड़े होते हैं तो आप घर में किसी भी कमरे में यह सकते तो सभी कम्रों में थोड़ा थोड़ा इसको रखें नमक नखारात्मक उजा को अपनी दरफ लेता है घर में इस नमक में चली नमक नकारात्मक उज़ा को अपने अंदर सुख कर लेगा और इससे आपके घर के हाला सुधर जाएंगे घर में जब नकारात्मक उज़ा नहीं होगी तो हर इंसान के मन में शांती रहेगी उससे कलीश नहीं होगा और घर का माहल अच्छा हो जाएगा इससे लड़ाई नया नमक भरकर रखते हैं वैसे तो चाहिए आप हमेशा इस उपाई को कर सकते हैं हमेशा के लिए नमक को रख सकते हैं या फिर आपके घर के हाला सुधर जाएं और आपको इसकी जुरुत महसूस नहीं तब आप इसको करना बंद कर दें अगर आपको नौकरी नहीं मिल र कीजिए और इसे आप अपने सिर पर तीन बार घुमाएं आप चाहें तो अपने हतेली पर रख सकते हैं या फिर चुटकी में भी पकड़ सकते हैं और फिर आपको इसे अपने सिर पर तीन बार घुमाना है इसके बाद आप इस नमक को अपने घर के दरवाजे से बाहर फैं होता है हमारे बड़े वुझुर्ग भी सुर्यास्त के बाद लगने से पहले का समय सबसे उत्तम माना जाता है इस समय कि एगए उपाय जल्द ही होते हैं और फायदा करते हैं तो आप भी सुद्यास्त के बाद ही इस उपाय को करें नमक उतार कर आपको अपने घर के दर्वाजे के बाहर फैकना है ऐसा आपको लगाता तीन दिन तक करना है ऐसा करने से एक तो नजर दोश्दूर होता है किसी की रोक डोक लगी होती है वह दूर हो जाती है नका आसार बढ़ जाते हैं अगर तीन दिन करने के बाद आपको लाब ना मिले या फिर आपको लग रहा है कि समस्य जादा है तो आपको यह नमक उतार कर अपने सिर पर से जब नमक उतारेंगे तो इसको घर के दर्वाजे से बहार ना फैक कर आपको अपने टॉइलेट में फ् दोश लगता है यह आप एक उपाय कर रहे हैं इसे आप अपने सिर्पर से उतार कर अपने उपर से नमक के साथ सारी नकारात्मक उंचाव परेशानिया फैक रहे हैं तो ऐसा करने से दोश नहीं लगता यह उपाय हमारे शास्तों में बताए गए हैं हमारे बड़े आप इनसे लाफ अवश्य ही प्राप्त करें